Hey everyone, welcome to Logic Pathshala. And आज की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड डिमांडिंग वीडियो है जिसमें हम लोग करेंगे करंट अफेयर्स इंपॉर्टेंट। ये आपके जो करंट अफेयर्स है ये 2020 के हैं। सो अभी तक जितने भी करंट अफेयर्स देखिए आ चुके हैं वो मैं एक वीडियो में आपको करवाने वाली हूँ complete. So part first and part second दो वीडियो में इसको कवर अप करेंगे। सो आपके ये रेलवे और SSC ये दोनों एग्जाम में आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे, क्योंकि देखो अभी काफ़ी ज़्यादा अपकमिंग एग्जाम्स आपको पता है कि आने वाले हैं। सो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, आप यहाँ से अपना रिवीजन करें। जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बन सकते हैं वो हम ज़्यादा से ज़्यादा कवर करने की कोशिश करेंगे। आपको वीडियो का PDF मेरे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया हो तो जल्दी से जाएं, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिर आज की वीडियो को शुरू करते हैं। एंड सबसे पहले आप लोग खुद अपना आंसर लगाएंगे, फिर अपना आंसर चेक करेंगे, ठीक है। तभी आप लोगों का रिवीजन अच्छे से हो पाएगा। क्लियर है ना? चलो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से फटाफट से शुरू करते हैं, जल्दी जल्दी कवर अप करेंगे, ठीक है। स्पीड आप लोग थोड़ा इंक्रीज करना। सो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि कौन सी ऐसी भारतीय लड़की है जिन्होंने नासा के पहला जो मंगल हेलीकॉप्टर है जिसका नेम है इंजेन्यूटी, इसका नाम रखा है। सो कौन सी लड़की ने जो है वो कौन सी गर्ल है जिन्होंने ये नेम रखा है? आंसर जल्दी से अपना सभी लोग अपना वीडियो को पॉज करके लगाएंगे, then बाद में आप लोग जो है वो आंसर चेकआउट करेंगे। सो इंडियन है ये लड़की, इंडियन ओरिजिन की है, 17 ईयर की है। इनका नेम क्या है? वनिजा रूपानी इनका नेम है। So answer is B. So जिन्होंने बी ऑप्शन किया है वो बिल्कुल सही है। सो देखिए जो इंजेन्यूटी हेलीकॉप्टर है ये दूसरे प्लैनेट्स पे जाएगा और वहाँ पे उड़ान भरेगा, और ये पहला ऐसा एयरक्राफ्ट होगा, पहला ऐसा हेलीकॉप्टर होगा जो किसी दूसरे प्लैनेट्स पे जाके उड़ान भरेगा, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? Vanija Rupani is the correct answer. NASA headquarter is Washington DC। Full form क्या है नासा की? National aeronautic space administration. 1958 में नासा की स्थापना हुई थी। तो ज़्यादा हम लोग डीपली स्टडी नहीं कर रहे हैं, सिर्फ आप लोगों को रिवीजन के लिए हम फटाफट से यहाँ पर कवर अप करेंगे। ओके राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व अस्थमा दिवस जिसे हम कहते हैं वर्ल्ड अस्थमा डे कब सेलिब्रेट होता है? जल्दी से अपना आंसर लगाएंगे, 5 अक्टूबर, 15 मार्च, 15 जून या फिर 5 of May. So world asthma day celebrate होता है हर साल 5 मई को। सो आंसर है ऑप्शन नंबर डी। सो देखो ये जो दिवस सेलिब्रेट होता है ना, ये मई के फर्स्ट ट्यूसडे को सेलिब्रेट होता है, है ना। जो इस साल का मई का फर्स्ट ट्यूसडे पड़ा था वो 5 मई को पड़ा था। अब देखो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ से क्या हम कवर कर सकते हैं कि इस बार की थीम क्या है, है ना। थीम से क्वेश्चन बनता है। तो इस बार की थीम है enough asthma आप लोग भी थीम को याद कर लें और आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, डेथ्स, ठीक है। तो ये इस बार की थीम रखी गई है। अस्थमा एक बीमारी होती है, सांस इसमें फूलने लगती है, घबराहट होने लगती है, सो लोगों को अवेयर किया जाता है, है ना, यहाँ पर लोगों को सपोर्ट किया जाता है कि आप किस तरीके से इस बीमारी से पीछा छुड़ा सकती हो। तो 5 ऑफ में जिन्होंने लगाया है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मिक्सअप क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है, आपको सारे जितने भी इंपॉर्टेंस होंगे वो मिक्सअप कर रही हूँ यहाँ पर, ठीक है। So next question is book and author का है Vijayant at Kargil the life of a Kargil hero. इस पुस्तक के लेखक यानी ऑथर बताइएगा कौन है। सो जल्दी से अपना आंसर लगाएंगे सभी लोग, पहले आंसर लगाना, चीटिंग नहीं चलेगी यहाँ पे, ठीक है। तो देखो इसका आंसर जो होगा ना वो ऑप्शन ए और बी दोनों होगा। कर्नल VN Thapar और नेहा द्विवेदी, इन दोनों के द्वारा ही ये बुक लिखी गई है। ये बुक जो है वो किस पर बेस्ड है? वीर चक्र पुरस्कार विजेता हैं कैप्टन विजयनंत थापर, उनके जीवनी पर आधारित है ये बुक। पूरा उनके बारे में बताया गया है कि किस तरीके से वो कारगिल युद्ध में शहीद हो गए थे, तो उन्हीं के बारे में इस पूरी बुक में बताया गया। तो आंसर यहाँ पर इन दोनों का नेम आपको जो है वो ध्यान रखना है, ठीक है। चलो जल्दी जल्दी से बढ़ती है फिर हमने अगले क्वेश्चन पे। सो अगला क्वेश्चन है कि कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने आयुष कवच कोविड-19 एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? लगाएं अपना आंसर। आंसर is UP यानी उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के जो सीएम है योगी आदित्यनाथ, इन्होंने लोगों के इम्यूनिटी सिस्टम को और भी ज़्यादा अच्छा करने के लिए, तो यहाँ पे लोगों को बताया जाएगा, घरेलू नुस्खे बताए जाएंगे भाई, जैसे दालचीनी, तुलसी, लौंग हो गया, तो कैसे आप अपने शरीर की जो प्रतिरोधक क्षमता है यानी इम्यूनिटी सिस्टम है उसको और भी अच्छा कर सकते हो। और इसमें आप जो विशेषज्ञ हैं उनकी सलाह भी ले सकते हैं। तो ये आयुष कवच एप्लीकेशन यूपी की गवर्नमेंट के द्वारा शुरू की गई थी। ओके राइट, क्लियर है। चलो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। ओके, फिफ्थ क्वेश्चन देखिए क्या है, किस खिलाड़ी ने तीसरी ऑनलाइन निशानेबाजी चैंपियनशिप में 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड पदक जीता है? सो जरा थोड़ा सा ना इस पे भी ध्यान दीजिएगा कि ये कौन सी प्रतियोगिता है, ठीक है, 10 मीटर एयर राइफल की है। सो इसमें किसने जीता है, जल्दी से आंसर करें। आंसर है हमारा यहाँ पे option number A, Rudraksh Patil. Important है, कौन सी स्टेट के ये रहने वाले हैं, क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है, तो महाराष्ट्र के ये रहने वाले हैं और इन्होंने यहाँ पर इसमें गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। सॉरी थोड़ा सा मेरा ना गला <laughs> खराब हो रहा है, सो थोड़ा सा एडजस्ट करिएगा। सो देखो 10 मीटर एयर राइफल ध्यान रहेगा ना, किसने स्वर्ण पदक जीता है, सो रुद्राक्ष पाटिल जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है ना, क्लियर है भैया, क्लियर है। चले फिर अगले क्वेश्चन पे, चलो फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 6, किस देश ने रविंद्रनाथ टैगोर की 150वीं एनिवर्सरी के अवसर पर सड़क का नाम उनके नाम पर रखने की घोषणा करी है? भाई बहुत अच्छी बात है भाई, देखो, लेकिन ध्यान रखना कि रविन्द्रनाथ टैगोर की कौन सी जयंती, 150 जयंती के अवसर पर, ठीक है, और कौन से देश में बनेगी ये सड़क? आंसर हो जाएगा इजराइल। तो इजराइल वालों ने बिल्कुल सही बताया। और इस सड़क का नाम क्या रखा जाएगा भैया, ध्यान से सुन लो, इंपॉर्टेंट भी है और आसान भी है बिल्कुल, टैगोर स्ट्रीट। भाई स्ट्रीट मतलब सड़क, और टैगोर जी के नाम पर रखा गया तो टैगोर स्ट्रीट इसका नाम रखा जाएगा। तो उनको एक तरीके से श्रद्धांजलि देने के लिए यहाँ पर ये नेम रखा जा रहा है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर बिल्कुल क्लियर हो गया ना। रविन्द्रनाथ टैगोर तो आपने काफ़ी इनका नेम सुना होगा, नोबेल पुरस्कार विजेता भी हैं। साहित्य के क्षेत्र में इनको नोबेल प्राइज़ मिला था 1913 में, ठीक है, 1913 में मिला था। काफ़ी कहानियाँ उपन्यास इनके द्वारा जो हैं वो लिखे गए हैं। और रविन्द्रनाथ टैगोर ने भारत का राष्ट्रीय गान और बांग्लादेश का जो राष्ट्रीय गान है वो दोनों लिखे हैं, सो ध्यान रखिएगा ये भी। तो इसराइल यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य में FIR आपके द्वार योजना शुरू किया गया है? सो ये जो योजना है वो शुरू हुई है कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। सो आंसर कौन सा हो गया हमारा? ऑप्शन नंबर सी हो गया। सो मध्य प्रदेश में ये योजना शुरू हुई है, तो अब इस योजना में होगा क्या? सो देखो नाम से पता चल रहा है FIR आपके द्वार, मतलब FIR करने के लिए आपको भाई जाना नहीं पड़ेगा, आप सिर्फ डायल करोगे, 100 डायल कर दोगे तो वहाँ पे जो भी कांस्टेबल होंगे या जो भी हेड होंगे वो आपके यहाँ पे आएंगे और FIR वहीं पे ही लिखी जाएगी जहाँ पे घटना हुई होगी। आपको पुलिस स्टेशन स्पेशली जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो वैसे इसके लिए गवर्नमेंट ने एक हेल्पलाइन नंबर अलग से भी निकाल दिया, 112। वैसे आप पहले 100 डायल करते थे ना, 112 डायल करोगे तो आपके यहाँ पे आपको FIR easily लिखवा दी जाएगी। So Madhya Pradesh capital is Bhopal, CM name है Shivraj Singh Chauhan and the governor name is Lalji Tandon, जो कि अब नहीं है, उनका निधन हो चुका है, तो आनंदीबेन पटेल यहाँ का संभाल रही हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, किस राज्य की सोहराई खोबर पेंटिंग को GI tag दिया गया है? सो ये जो सोहराई खोबर पेंटिंग है ये कौन से राज्य की है? सो आंसर हो जाएगा झारखंड। ये जो पेंटिंग है ये आदिवासी महिलाएं बहुत अलग अलग रंगों का यूज़ करती हैं, है ना, और इसमें मिट्टी से बनी चीज़ों पे पेंटिंग की जाती है। सो ये इसको GI tag दिया गया है। और कहाँ के? झारखंड की, ठीक है। झारखंड के CM कौन है? हेमंत सोरेन। गवर्नर कौन है? द्रौपदी मुर्मू यहाँ की गवर्नर है। सो देखो CM and governor वाली ट्रिक्स मैंने बहुत अच्छे से समझाई हुई है, अगर आपको डायरेक्ट नहीं याद होते CM और गवर्नर तो आप उन ट्रिक्स की हेल्प ले सकते हो। ओके, नाइन्थ क्वेश्चन देखो, फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप जो 2021 में होगा, पहले 2020 में होने वाला था बट because of Covid ये पोस्टपोन कर दिया गया है। सो अब ये 2021 में होगा। सो कौन सा देश इसे होस्ट करेगा? सो जल्दी से आंसर लगाएं कि कौन सा देश जो है वो इसे होस्ट करने वाला है, है ना। तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? जापान।
सो इसे होस्ट कौन करेगा? जापान जो है वो इसे होस्ट करेगा, ठीक है। सो आंसर क्लियर हो रहा है ना। देखो जितनी भी चीज़ें हैं ना, थोड़ा सा चीज़ें ध्यान रखा करें, क्योंकि चीज़ें कंफ्यूजन हो जाती हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। सो इसलिए रिवीजन वीडियो आप लोगों के लिए है, सो आंसर आप लोग लगाते रहें। सो देखो यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ मिस्टेक हो गई है कि इसको जापान नहीं इंडिया इसे होस्ट करेगा, ठीक है। सो ये आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है because मुझे भी कंफ्यूजन हो गया था। सो जापान नहीं इंडिया इसे होस्ट करेगा। 5 शहरों में हैदराबाद, कोलकाता, गुवाहाटी, भुवनेश्वर और मुंबई। सो 5 शहरों में जो है वो ये पूरा जो फीफा अंडर 19 महिला विश्व कप है जो 2021 में होगा वो कंडक्ट कराया जाएगा। फीफा का हेडक्वार्टर ध्यान रखिएगा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की नए डायरेक्टर जनरल कौन अपॉइंट हुई है? सो जल्दी से आंसर लगाएं अपना, what is the correct answer. So इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, V Vidyavati. इनको अपॉइंट किया गया है जो कि 1991 बैच की IAS officer हैं। इनको बनाया गया है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। याद कैसे रखेंगे, ट्रिक देखो, बस देखो आर्कियोलॉजिकल है, भारत का जो पुरातत्व विभाग है भाई, भारत की जो पुरानी चीज़ें हैं उसकी स्टडी करना बहुत ज़रूरी है, वरना आप तो कुछ भी कर रहे होगे, तो आपको उनकी नॉलेज होनी चाहिए, है ना, आपको विद्या होनी चाहिए उन सब चीज़ों की। तो बस विद्या से क्या बन जाएगा, वी विद्यावती बन जाएगा। तो छोटी सी ट्रिक है, आप लोग इसको याद कर सकती हो। अगला क्वेश्चन देखो, सिक्किम राज्य ने 16 मई को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? सो ये भी ध्यान रखो कि सिक्किम का जो स्थापना दिवस है वो 16 मई को होता है, क्योंकि 16 मई 1975 को सिक्किम भारत का जो है वो 22वां राज्य बना था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। सो इस बार कौन सा इसका जो है वो स्थापना दिवस मनाया गया है, which option is correct? बिल्कुल 45वां बनाया गया है, ये ध्यान रखिएगा। सिक्किम के वर्तमान में सीएम कौन है? प्रेम सिंह तमंग। और राजधानी क्या है सिक्किम की? गंगटोक यहाँ की राजधानी है, ठीक है। तो आंसर आपका क्या होगा? ऑप्शन बी, जिन्होंने सही बताया है वो बहुत ही सही जा रहे हैं। आगे देखो, बुक एंड ऑथर से क्वेश्चन है, Wuhan diary dispatches from a quarantine city इस बुक के ऑथर कौन है? सो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, अजीब अलग सा ही नाम है, फांग फांग। सो फांग फांग इस बुक के जो है वो ऑथर है जिन्होंने बुक लिखी है। इसमें कोविड के दौरान मतलब जो 60 डेज़ का लॉकडाउन लगा था सबसे पहले, उसके बारे में पूरा इसमें बताया गया है, ठीक है। तो स्टोरी में क्या बताया गया है वैसे इतना नहीं पूछते, बट आप लोग को ध्यान रखना है इस बुक के ऑथर कौन है। सो फांग फांग इस बुक के ऑथर हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे बढ़े। सो देखो, कौन से देश की फेमस फुटबॉल लीग है जिसका नेम है बुंडेसलीगा। कोविड-19 के बाद शुरू होने वाला दुनिया का पहला खेल इवेंट बना था। मतलब जब कोविड चल रहा था तो उस टाइम पे कोई भी खेल इवेंट नहीं हो रहे थे, सो सबसे पहला इवेंट ये शुरू हुआ था। सो ये कौन से देश की फेमस फुटबॉल लीग है, बताइए जल्दी से अपना आंसर लगाएंगे कि which option is correct.
बुंडेसलीगा का मतलब देखो क्या होता है, फेडरल लीग, मतलब संघीय लीग इसका मतलब होता है। और 1963 में इसकी शुरुआत की गई थी। So which option is correct? जल्दी से बताएंगे कि ये फेमस लीग जो है वो कौन सी कंट्री की है। ओके, आपका आंसर क्या है? ओ, यहाँ पे मैंने ऑप्शन ही देना भूल गई हूँ, ये जर्मनी की फेमस लीग है। ठीक है, आपका आंसर क्या हो जाएगा? Germany is the correct answer. ठीक है, तो कोविड के दौरान कुछ भी चीज़ शुरू नहीं थी, सबसे पहला खेल इवेंट यही शुरू हुआ था, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, किस राज्य ने ग्रामीण आजीविका मिशन की महिलाओं द्वारा दीदी वाहन सेवा शुरू की है? सो ये दीदी वाहन सेवा जो है वो कौन सी स्टेट में शुरू की गई है, ये पूछा है। सो आंसर हो जाएगा Madhya Pradesh. Option number A is the correct answer. ठीक है, तो निःशुल्क यहाँ पर ये सेवा महिलाओं के लिए शुरू की गई थी। सो जितनी भी गर्भवती महिलाएं हैं उनको अगर इमरजेंसी में कोई ज़रूरत है सेवा की तो वहाँ पे उनको फ्री में ये सर्विस, व्हीकल सर्विस प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Madhya Pradesh is the correct answer, right. Next question, Bharat ने किस देश के साथ अंतर्देशीय जल परागमन और व्यापार प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं? So answer, what is answer? Bangladesh. Bangladesh is the correct answer. Bharat का नेबरिंग कंट्री है बांग्लादेश। सो दोनों देशों के बीच में 5 नए प्रोटोकॉल मार्गों के रूप में जो अंतर्राज्यीय जलमार्ग है वो खोला गया है, है ना। इससे क्या होगा, देखो ट्रेड में हेल्प मिलेगी, व्यापार में हेल्प मिलेगी, दोनों एक दूसरे के साथ है ना व्यापार करेंगे, सो उसमें बहुत ज़्यादा जो है वो हेल्प मिलेगी। सो बांग्लादेश ने के साथ भारत ने 5 प्रोटोकॉल पे यहाँ पर क्या किए हैं, साइन किए हैं। सो आंसर क्या हो जाएगा? Bangladesh is the correct answer, right. Next question, कौन सी राज्य की गवर्नमेंट ने ब्रेक, यहाँ पे ब्रेक the है, ठीक है, break the select cartoon campaign, ठीक है, इसको शुरू किया है। सो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने इसको शुरू किया? आंसर हो जाएगा केरला। केरला के स्वास्थ्य मंत्री जो है के के शैलजा, इनके द्वारा इसको शुरू किया गया है। मेन इसका पर्पस क्या है? कोविड के बारे में जागरूकता फैलाना। सो बच्चे और लोगों को कार्टून्स बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं ना, तो कार्टून्स बनाए जाएंगे जिसमें कोविड के बारे में अवेयरनेस फैलाई जाएगी उन कार्टून्स के थ्रू। तो बस इसको कहाँ पे शुरू किया गया है? केरल में। ठीक है, केरल के इस टाइम पे सीएम कौन है? Pinarayi Vijayan. Governor name is Arif Mohammad Khan और कैपिटल तिरुवनंतपुरम है केरल की। अगला क्वेश्चन, पतंजलि ने किस नाम से ई कॉमर्स एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? सो उसका नाम बताना है एप्लीकेशन का। सो उसका नेम है ऑर्डर मी। इस एप्लीकेशन के माध्यम से क्या होगा, जो कस्टमर्स हैं वो कोई भी सामान इजीली अपने यहाँ पे मंगवा सकते हैं, चाहे उन्हें कोई भी विदेशी सामान मंगवाना हो, उसको भी वो यहाँ पर मंगवा सकते हैं, ठीक है। फ्री में उनको होम डिलीवरी की सुविधा भी यहाँ पर दी जाएगी। और इसके अलावा वो इस एप्लीकेशन से जो चिकित्सक हैं उनसे भी यहाँ पर परामर्श यानी उनसे भी एडवाइस ले सकते हैं। तो पतंजलि के द्वारा इस एप्लीकेशन को शुरू किया गया है। ध्यान रखिएगा एप्लीकेशन का नेम क्या है, ऑर्डर मी इस एप्लीकेशन का नेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने किस देश की डिफेंस फोर्सेस को इंडिया वॉर गेम सेंटर सौंपा है? तो ये जो गेम सेंटर है भारत ने किस देश को सौंपा है? तो आंसर हो जाएगा युगांडा। तो देखो इससे क्या होगा, ये एक तरीके का गेम है, स्ट्रेटजी गेम है जो वॉर में हेल्प करता है। जैसे आपके चेस वगैरह गेम होता है ना, उससे माइंड पावर बढ़ती है, तो ऐसे ही ये स्ट्रेटजी वाला गेम है जो भारत ने युगांडा को सौंपा है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, option number A is the correct answer. 19 question है, भारत की तरफ से नाइजर देश के नए राजदूत यानी एम्बेसडर कौन बने हैं? सो भारत की तरफ से कौन बने हैं नाइजर में? आंसर हो जाएगा पीके नायर। तो देखो थोड़ा सा रिलेट करो, नाइजर नायर है ना, थोड़ा थोड़ा सा आपको रिलेट हो जाएगा, तो बस इससे आपको ध्यान रखना है और कुछ ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है कि बने कौन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, केरल राज्य की पहली महिला डीजीपी कौन बनी है? तो केरल राज्य में पहली महिला डीजीपी बनी है आर श्रीलेखा, इनका नेम है। ओके, वन क्वेश्चन में क्या बोला है कि भारत में किस नाम से पश्चिम से दक्षिण पूर्व एशिया सोलर ग्रिड वार्ता शुरू हुई है? सो उसका नेम बताना है, डायलॉग का नेम क्या है। सो आंसर जरूर लगाएं अपना, फिर आंसर को चेकआउट करें। So correct answer is OSOWOG। अब इसकी फुल फॉर्म भी आप लोगों को पता होनी चाहिए कि इसकी फुल फॉर्म क्या है, one sun one world one grid, ये जो है वो इसकी फुल फॉर्म है। अब इसका मेन पर्पस क्या है देखो इस डायलॉग का, कि जिन देशों को सोलर एनर्जी मतलब पर्याप्त मात्रा में उनके पास नहीं पहुंच पाती है, सो उनके यहाँ पे सोलर एनर्जी मुहैया कराना इसका मेन पर्पस है, ठीक है। और इसका नेम आप लोग को ध्यान रखना है, सो इसका नेम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 50 क्वेश्चन आपको इस वीडियो में मिलेंगे तो फटाफट से कवर करते हैं। किस मोबाइल कंपनी ने माउंट एवरेस्ट के रास्ते में 6500 मीटर की ऊंचाई पर 5G tower स्थापित किया है? तो कौन सी कंपनी है? इसका नेम है हुआई। सो उन्होंने माउंट एवरेस्ट का जो रास्ता है, because देखिए जब आप एवरेस्ट पर चढ़ते हो, जो भी एवरेस्ट पर माउंटेनियर्स चढ़ते हैं तो उनको नेटवर्क प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। सो इसका मेन पर्पज़ है कि जो माउंटेनियर्स हैं उनको जब वो अपनी जर्नी करते हैं तो उस दौरान वो अपनी लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, लोगों को दिखा सकते हैं चीज़ें लाइव होते हुए, तो उससे क्या होगा, लोगों को काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशंस भी मिलेंगी। सो इससे काफ़ी ज़्यादा दिक्कत तो आएंगी देखो, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर है, आपको टावर भी लगाना है जहाँ पे नेटवर्क्स आपको चाहिए। सो काफ़ी दिक्कतों के बाद भी इसको स्थापित किया जाएगा। और कौन सी कंपनी इसको स्थापित करने वाली है, तो हुआई इसका नेम है, ठीक है। तो आप लोगों ने मे भी सही आंसर बिल्कुल गेस किया होगा। चलिए अगला बुक देखिए, कोविड-19 पर एक पुस्तक लिखी गई जिसका नेम है बिहाइंड the mask. इस पुस्तक के जो है वो ऑथर कौन है ये आपको बताना है। तो what is the name of the author of this book, जल्दी से आंसर लगाएं। Correct answer is Mohammad Abdul Mannan. भाई कोविड के दौरान ही पुस्तक लिखी गई है तो भाई कोविड पर ही ये बेस्ड है पूरी पूरी की पुस्तक जो है वो, ठीक है। सो ज़्यादा इसके बारे में हम लोग डिस्कस नहीं कर रहे हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, बिना हाथों के ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त करने वाली भारत की पहली महिला कौन है जिनके मतलब हैंड्स नहीं है बट फिर भी उनको ड्राइविंग लाइसेंस मिल गया है? तो आंसर यहाँ पर क्या है, जिलोमोल मैरिएट। अब देखो ये कौन सी स्टेट की रहने वाली है, काफ़ी ज़्यादा ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो केरला की रहने वाली हैं। और जिलोमोल मेरियट ने बताया है कि उनकी मतलब जो उनको आपके लोग वो आइडल मानती थी वो विक्रम अग्निहोत्री को मानती थी, क्योंकि उनको भी ड्राइविंग लाइसेंस मिला था, उनके भी हैंड्स नहीं है, बट पहली महिला के नेम में आपको जिलोमोल मेरियट ही लगा के आना है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे आपने मे भी सही लगाया होगा सभी ने, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन देखो, विश्व पर्यावरण दिवस, भैया ये तो सभी को आना चाहिए। तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे हर साल जो है वो सेलिब्रेट होता है 5 जून को। इस बार की थीम बहुत छोटी सी है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होगी, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछी जाने वाली है। सो बायोडाइवर्सिटी इस बार की थीम है। 1974 में जो है वो विश्व पर्यावरण दिवस मनाना शुरू हो गया था। तो लोगों को एनवायरनमेंट के बारे में बताया जाता है, उसकी इंपॉर्टेंस के बारे में बताया जाता है, अपनी जिम्मेदारियों के बारे में बताया जाता है कि एनवायरनमेंट के प्रति आपकी क्या जिम्मेदारी है। तो हर साल 5 जून को सेलिब्रेट होता है। नेक्स्ट देखो, उत्तराखंड राज्य ने किसे अपनी समर कैपिटल डिक्लेयर किया है? So correct answer is Gairsain. Uttarakhand की ऑलरेडी एक कैपिटल, इसका नेम क्या है? देहरादून, जो कि उत्तराखंड की अब क्या है, विंटर कैपिटल है, और गैरसैंण यहाँ की समर कैपिटल रहेगी। गैरसैंण जो कुछ चमोली डिस्ट्रिक्ट में एक तहसील का नेम है, सो इसको अब समर कैपिटल बनाया गया है। CM Trivendra Singh Rawat and governor name is Baby Rani Maurya. Next है जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के आपको बताना है कि चीफ जस्टिस कौन अपॉइंट हुए हैं। So correct answer is Javed Iqbal Bani, इनको अपॉइंट किया गया है, ठीक है। तो आप लोगों को सिर्फ इनका नेम ध्यान रखना है, ज़्यादा कुछ इसके बारे में डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो याद कैसे करेंगे, थोड़ा देखो याद करने का, देखो जम्मू कश्मीर वाले इलाके में देखो आप कह लो कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे ना मुस्लिम्स रहते हैं, तो इसलिए उनका पाकिस्तान की तरफ खिंचाव जो है वो बना रहता है। तो एक तो यहाँ पे देखो मुस्लिम्स रहते हैं तो इकबाल से आप लोग ध्यान रखो कि मुस्लिम लोग करते हैं ना, इकबाल वगैरह बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो उनकी मतलब वाणी है जो वो बोलते रहते हैं वो बिल्कुल पाकिस्तान की तरफ वो जाना चाहते हैं, तो बस आप लोग को यहाँ से थोड़ा सा रिलेट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, किस देश ने पनडुब्बी को दुनिया के सबसे गहरी बिंदु जिसका नेम क्या है मारियाना ट्रेंच, इसके भी नीचे 10,907 मीटर तक पहुंचाया है। सो ऐसा कारनामा कौन से देश ने किया है? सो आंसर आपका क्या होगा, अपना आंसर जरूर लगाएं पहले। So China is the correct answer, ठीक है। तो ये जो सबमरीन है ये मानव रहित सबमरीन है, ठीक है। सो इसमें कोई इंसान नहीं गया था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और दुनिया का सबसे गहरा जो बिंदु है मारियाना ट्रेंच, उसके भी नीचे तक ये पहुंच गया है। तो वहाँ पे जो भी शोध, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 29 क्वेश्चन में पूछा गया है कि किस राज्य की सरकार ने बाल श्रमिक विद्या योजना जो है वो लॉन्च करी है। सो ये जो लॉन्च करी है वो उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। इसका मेन पर्पस देखो क्या है कि जो भी मतलब आप कह लो कि जो शिक्षित बच्चे हैं, तो ठीक है, जो कक्षा 8, 9 और 10 कक्षा पास कर लेते हैं तो उनको जो है वो कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत राशि दी जाएगी ताकि उनको आगे जो है वो हेल्प मिल सके। तो जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं सभी डिस्ट्रिक्ट के कुल 2000 बच्चों को इस योजना से जो है वो लाभ मिलेगा। सो इस योजना को शुरू किसने किया है? यूपी की गवर्नमेंट के द्वारा इसको शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है वर्ल्ड ब्लड डोनर डे यानी विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है हर साल 14 जून को ये दिवस सेलिब्रेट होता है। अब वही मेन बात होती है कि आपको थीम पता होनी चाहिए। इस बार की देखो थीम क्या है, सेव ब्लड सेव लाइफ। तो ये इस बार की थीम है, छोटी सी है तो ध्यान रखना। तो इसमें लोगों को अवेयर किया जाता है कि जो रक्त डोनर है उनको सम्मान और उनको thank you देना, क्योंकि वो निस्वार्थ रूप से आपको रक्त जो है वो डोनेट करते हैं, जिनसे ज़रूरतमंद लोगों की मदद होती है। सो हर साल कौन से दिन सेलिब्रेट होता है? 14 जून को ये जो दिन है वो सेलिब्रेट होता है। नेक्स्ट है AFC women Asia cup जो 2022 में होने वाला है। सो कौन सी कंट्री जो है वो इसे होस्ट करेगी? सो इसे होस्ट कौन सी कंट्री करेगी? तो इंडिया इसे होस्ट करेगा। तो 42 ईयर बाद जो है वो हमारे देश में ये टूर्नामेंट होने जा रहा है। इससे पहले 1979 में ये टूर्नामेंट हुआ था इंडिया में। सो काफ़ी ज़्यादा इंडिया के लिए अच्छी बात है। सो फुटबॉल का एक टूर्नामेंट है। सो ये वुमेन का होगा, वुमेन्स होगा एशिया कप, जो कि इंडिया इसे होस्ट करेगा। सो आप लोगों को ईयर भी ध्यान रखना है और होस्ट कौन करेगा ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है इंटरनेशनल योगा डे कब सेलिब्रेट होता है? सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। 21 जून को सेलिब्रेट होता है इंटरनेशनल योगा डे। इस बार की थीम यहाँ पर क्या रहेगी? तो इस बार की जो थीम है वो रहेगी yoga for health, yoga at home. ये इस बार की जो है वो इंटरनेशनल योगा डे की थीम रहेगी। सो ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि लोगों को योग के बारे में, भाई आप योग करना चाहिए क्योंकि उससे क्या होता है कि आपकी हेल्थ वगैरह अच्छी रहती है, ठीक है। तो उसके बारे में लोगों को अवेयर किया जाता है। सिंपल, क्लियर है ना, बिल्कुल सही चल रहा है मामला। तो चलो फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थोड़ा खेलो थोड़ा पढ़ो जो योजना है वो कौन से स्टेट गवर्नमेंट ने अपने यहाँ के जो स्कूल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए शुरू करी है। सो कोविड-19 जो क्राइसिस चल रहा था उसको देखते हुए त्रिपुरा की गवर्नमेंट ने इस स्कीम को शुरू किया था। इसके माध्यम से बच्चों को छोटी छोटी एक्टिविटीज़ दी जाएंगी, है ना। SMS WhatsApp के माध्यम से उनका मनोरंजन भी किया जाएगा, गेमिंग वगैरह भी चीज़ें उनको दी जाएंगी। तो भाई क्या होगा कि थोड़ा पढ़ो भी लेकिन थोड़ा खेलो भी। सो दोनों चीज़ों को ध्यान में रखते हुए त्रिपुरा की गवर्नमेंट ने इसको जो है वो शुरू किया है। सो आंसर आपने सही लगाया होगा सभी ने, त्रिपुरा, ठीक है। अगला देखो क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में पंचायती राज विभाग द्वारा दिए जाने वाले ई पंचायत 2020 को जीता है? तो ये जो पुरस्कार है वो कौन से स्टेट ने जीता है, क्लियरली हमें बस ये बताना है, ठीक है।
तो हिमाचल प्रदेश के द्वारा जो है वो ये पुरस्कार जीता गया है। ये पुरस्कार दिया किस बेस पे दिया गया है? तो इसमें देखा गया है कि पंचायतों में इंटरनेट की सुविधा है या फिर नहीं है, या फिर वहाँ के लोग ऑनलाइन सेवाओं का किस तरीके से उपयोग कर रहे हैं, इन सभी को देखते हुए ये पुरस्कार हिमाचल प्रदेश को दिया गया है। Capital Shimla, CM name is Jairam Thakur, <clears throat> sorry governor name is Bandaru Dattatreya, यहाँ के गवर्नर हैं। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। भारत से बाहर दुनिया का पहला योग विश्वविद्यालय किस देश में शुरू किया जाएगा? सो भारत के बाहर पहला योग विश्वविद्यालय है, इसको शुरू किया जाएगा अमेरिका में। सो अमेरिका आपको ध्यान रखना, और इसका नेम क्या है ये भी इंपॉर्टेंट होगा। सो इसका नेम रहेगा विवेकानंद योग यूनिवर्सिटी। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि किस नेम से इसको शुरू किया जा रहा है। दो चीज़ें, यूनिवर्सिटी नेम एंड कौन सी कंट्री। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन, कौन सी मुस्लिम कंट्री ऐसी है जहां पे पहला कृष्ण हिंदू मंदिर बनाने की जो आधारशिला है वो रखी गई है? सो भाई करेक्ट आंसर क्या होगा? पाकिस्तान। सो पाकिस्तान में इसको बनाने की आधारशिला रखी गई है, पहला हिंदू मंदिर होगा पाकिस्तान में, और वहाँ की गवर्नमेंट ने इसके लिए 4 कनाल भूमि भी जो है वो दी है। सो don't know Pakistan ऐसा क्यों कर रहा है, स्ट्रेटेजी भी हो सकती है एंड देखो श्रद्धा भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। सो बस आपको क्या ध्यान रखना है, पाकिस्तान नेम ध्यान रखना है। आगे है हमारा अगला जो है वो फीफा महिला विश्व कप 2030 की मेजबानी कौन करेगा? 2030 नहीं है, ये 2023 है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। सो 2023 में जो फीफा महिला विश्व कप होने वाला है, सो इसको ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दोनों ही होस्ट करेंगे। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए और बी दोनों। तो दोनों का नेम आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है, right. Next question, Adarsh police station योजना कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने शुरू करी है? तो ये जो पुलिस स्टेशन योजना थी ये 1 जुलाई से शुरू कर दी गई थी। सो छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट ने इसको शुरू किया। आंसर होगा आपका छत्तीसगढ़। इसको शुरू करने का मेन पर्पस क्या है? देखो जो पीड़ित महिलाएं होती हैं, जो बच्चे होते हैं, वो पुलिस स्टेशन जाने में काफ़ी ज़्यादा डरते हैं, अपनी समस्याएं नहीं बता पाते। तो उनके इस डर को दूर करना कि वो पुलिसकर्मियों के पास जाएं, उनकी हेल्प लें अगर उनके साथ कुछ होता है तो। सो इसके लिए ही आदर्श पुलिस स्टेशन की स्थापना जो है वो छत्तीसगढ़ की में की गई है। छत्तीसगढ़ की कैपिटल बिलासपुर भी है, ध्यान रखिएगा, और रायपुर भी है। सो सीएम कौन है? Bhupesh Baghel and governor name is Anusuiya Uikey, यहाँ की गवर्नर है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन, किस राज्य की सरकार ने हर घर जल पाइप परियोजना जो है वो शुरू करी है? सो ये शुरू है उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने इसको शुरू किया है। जो बुंदेलखंड वाला क्षेत्र है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पानी की प्रॉब्लम है, सो उसी को देखते हुए हर घर जल परियोजना यहाँ पर जो है वो शुरू की है। ठीक है, तो करीब करीब इसका जो पहला चरण उसको पूरा होने में 2 ईयर का टाइम जो है वो लग जाएगा। सो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? Option number A is the correct answer.
चलो फिर अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सो क्वेश्चन नंबर 40 में देखिए एक बुक का नेम है जिसका नेम है future of higher education, 9 है ये, सॉरी 9 नहीं है, 9 मेगा ट्रेंड्स। इसके ऑथर का नेम बताना है। सो इसके ऑथर का नेम है वी पट्टाभी राम जो है वो इसके ऑथर हैं। और इस पुस्तक को जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट है वेंकैया नायडू, उन्होंने इसका विमोचन किया था, रिलीज़ किया था उन्होंने इसमें, ठीक है। तो आपको इनका नेम ध्यान रखना है, वी पट्टाभी राम के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा शहर कोरोना वायरस के स्पेशल पीले डस्टबिन उपयोग करने वाला पहला राज्य बना था? सो कौन सा शहर बना था, ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछा है। तो आंसर है इंदौर। इंदौर मध्य प्रदेश में पड़ता है। सो कोरोना जब भी क्राइसिस चल रहा था उसके दौरान जो कोरोना के वेस्ट होते हैं, अवशिष्ट होते हैं, उनको एक अलग डस्टबिन में उन्होंने जो है वो यूज़ किया उसके लिए, ताकि बाकी जगह को जो है वो कोविड के जो वायरस होते हैं वो ना फैलें, ठीक है। तो ऐसा करने वाला इंदौर जो है वो पहला शहर बना था और इंदौर ही सबसे ज़्यादा स्वच्छ शहर की जो लिस्ट आई थी उसमें इंदौर ने जो है वो टॉप किया था। सो एक ही क्वेश्चन से आपके दो क्वेश्चन यहाँ से प्रिपेयर हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो क्या है कि भारतीय रेलवे ने किस नाम से 2.8 किलोमीटर लंबी मालगाड़ी चलाकर इतिहास रचा है। सो अब तक की सबसे बड़ी मालगाड़ी है, इसकी लंबाई 2.8 किलोमीटर है और इसका नेम क्या है, शेषनाग जो है वो इसका नेम है। सो आप लोगों को इसका नेम ध्यान रखना है। ये जो चली थी, मतलब इससे पहले देखो सुपर एनाकोंडा थी जो सबसे बड़ी थी, बट इसने जो है वो उसका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। लगभग इसमें अगर हम बात करें डब्बे तो 251 डब्बे इसमें लगाए गए थे, करीब इसने 260 किलोमीटर की जो है वो यात्रा तय की थी, है ना। अगर हम भारतीय रेलवे की बात कर लेते हैं तो देखो रेलवे का पेपर है, पूछ सकते हैं कि रेलवे की स्थापना 1853 में हुई थी एंड रेलवे का जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है और इस टाइम पे चेयरमैन का नेम क्या है, वीके यादव जो है वो इस टाइम पे वर्तमान में रेलवे के चेयरमैन है। सो रेलवे का पेपर है, अगर आप ये सब चीज़ें ध्यान रखेंगे तो अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन है देखो बालाराम योजना कौन से स्टेट गवर्नमेंट ने शुरू करी थी? सो उड़ीसा में इसको शुरू किया गया था। जो भूमिहीन किसान है, मतलब जिनके पास खेती के लिए भूमि नहीं है, उनके लिए इस योजना को शुरू किया गया था। तो जो भूमिहीन किसान हैं उनको यहाँ पर लोन दिए जाएंगे या फिर उनको भूमि दी जाएगी खेती करने के लिए। सो उसी उद्देश्य से उड़ीसा की गवर्नमेंट ने जो है वो बालाराम योजना को शुरू किया था। एंड योजना पे मैं वीडियो बना चुकी हूँ, दो वीडियो मैंने बना दी, नहीं देखी हो तो जल्दी से जाएं करंट अफेयर्स की ट्रिक वाली वीडियोस देखें, प्लेलिस्ट में जाके मिल जाएंगी आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है भारत दुनिया का कौन से नंबर का सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार वाला देश जो है वो बन गया है? सो भारत 5वें नंबर का बन गया है। इससे पहले कौन कौन है? चीन यानी चाइना, जापान, स्विट्जरलैंड और रशिया, ये चार कंट्री हैं जो सबसे ज़्यादा विदेशी मुद्रा का भंडार रखती हैं एंड भारत इसी कैटेगरी में जो है वो 5वां देश बन गया है। सो भारत की पोजीशन ध्यान रखनी है। अगला है 100% एलपीजी कनेक्शन देने वाला पहला स्टेट कौन सा बना है? That is Himachal Pradesh, जिन्होंने अपने यहाँ पे हर घर में 100% जो है वो एलपीजी कनेक्शन का जो इन्होंने एक एम रखा था उसको फुलफिल कर दिया है। सो आंसर हो जाएगा यहाँ पर Himachal Pradesh is the correct answer.
अगला है दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम कहाँ पे बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा जयपुर में। अगर हम तीसरे की बात करें तो पहला भी हमें पता होना चाहिए, तो पहला कहाँ पे है? अहमदाबाद में है, जिसका नेम क्या है? मोटेरा स्टेडियम। ये सबसे बड़ा स्टेडियम है। इसके बाद जो है वो मेलबर्न क्रिकेट स्टेडियम आता है एंड इसके बाद तीसरा जो क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है वो जयपुर में बन रहा है। सो आंसर जो हो जाएगा वो जयपुर हो जाएगा। तो फर्स्ट और सेकंड भी ध्यान रखना। अगला है 2020 का दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसने जीता है? सो अरुणाचल प्रदेश के प्रसिद्ध डायरेक्टर हैं, फिल्म डायरेक्टर हैं, जिनका नेम क्या है? नेम आपको पता होना चाहिए। सो उनका नेम है केजंग डी थोंगडोक। इनको यहाँ पर ये अवार्ड मिला है। इनकी एक डॉक्यूमेंट्री मूवी आई थी, काफ़ी ज़्यादा फेमस रही थी, और उसी डॉक्यूमेंट्री मूवी के लिए जिसका नेम क्या था, ची लिपो। पूछ सकते हैं भैया कि किसके लिए मिला है इन्हें, ठीक है। तो ची लिपो के लिए जो है वो इनको ये अवार्ड दिया गया है। तो नाम ध्यान रहेगा ना, केजंग इनका नेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की शिकायत कौन से क्रिकेटर के खिलाफ जो है वो दर्ज की गई है? सो आंसर हो जाएगा विराट कोहली। अभी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है क्या? देखो बीसीसीआई एक निर्देश जारी करते हैं कि कोई भी खिलाड़ी जो है वो एक से ज़्यादा कंपनी का डायरेक्टर नहीं बन सकता। लेकिन अगर हम विराट कोहली की बात करें तो वो दो कंपनी के डायरेक्टर्स थे, एक तो कोहली स्पोर्ट LLP company और दूसरा था कॉर्न स्टोन वेल्चर LLP company. सो उन्हीं के खिलाफ ये रिपोर्ट दर्ज की है कि वो दो कंपनी के डायरेक्टर नहीं बन सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बीसीसीआई ने ऐसे ही निर्देश जारी करे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय किस मंत्रालय को स्कॉच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है? सो जनजातीय कार्य मंत्रालय, जिसके मिनिस्टर कौन है? अर्जुन मुंडा इसके मिनिस्टर हैं, ध्यान रखिएगा। सो इन्होंने जो है वो जो आदिवासी बच्चे होते हैं, आदिवासी समुदाय होते हैं, उनको सशक्त बनाने के लिए काफ़ी अच्छा काम किया है और जिसके लिए इनको स्कॉच गोल्ड अवार्ड दिया गया था। इस बार जो एडिशन हुआ था स्कॉच गोल्ड अवार्ड का वो 66th addition हुआ था। तो ये भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन में ध्यान रखिएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन है किसने British Grand Prix 2020 Formula 1 race जीती है? सो आंसर हो जाएगा Lewis Hamilton. Lewis Hamilton Mercedes के रेसर हैं और ग्रेट ब्रिटेन के रहने वाले हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसी में देखो अगर हम बात करें इसी फार्मूला 1 रेस में मैक्स वर्स्टापेन जो है वो सेकंड स्थान पर रहे थे और चार्ल्स लेक्लर जो है वो थर्ड पोजीशन पर रहे थे। बट सेकंड और थर्ड पोजीशन का इतना नहीं पूछा जाएगा, फर्स्ट पोजीशन का आपको सबसे ज़्यादा जो है वो एग्जाम में पूछा जाएगा। सो 50 क्वेश्चंस हमने आज कवर किए हैं, इसका एक और सेकंड पार्ट में लेके आऊँगी जल्द ही, जिसमें 50 क्वेश्चंस कवर अप करेंगे ताकि रेलवे से पहले आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स जो है वो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन सके। तो ऐसे ही वीडियो कंप्लीट देखिएगा एंड कोई भी स्पेशल रिक्वेस्ट, कोई भी डिमांड हो कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे भेज सकते हैं। बाकी टेलीग्राम ग्रुप से सभी लोग जुड़ जाएँ। Thank you for watching this video.